हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में है, बिल्कुल एक स्क्वायरिश हैंड जो एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को शो करती है। काफी हार्ड वर्किंग रहने के साथ साथ काफी अच्छी एनर्जी और स्टैमिना भी मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। इनकी फिंगर्स आप देख सकते हैं काफी थिक हैं और थिक होने के साथ साथ यहाँ पर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं इनकी फिंगर्स के ऊपर मौजूद हैं। इस तरह की बारीक लाइंस जो आपको यहाँ पर नजर आ रही होंगी, लगभग सभी फैलेंजेस के ऊपर यहाँ पर यह रेखाएं मौजूद हैं जो इंडिकेट करती हैं काफी फ्रेंडली नेचर को। और अगर हम लेंथ की बात करें तो यहाँ पर इनकी सूर्य फिंगर की लेंथ से ज्यादा है इनकी गुरु फिंगर की लेंथ। काफी अच्छी लेंथ में गुरु फिंगर का होना इंडिकेट करता है काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज को। और ऐसे व्यक्ति काफी नॉलेजेबल होते हैं जिनकी गुरु फिंगर की लेंथ अच्छी हो, फिंगर्स बिल्कुल स्ट्रेट हों, और साथ ही साथ गुरु फिंगर का अच्छी लंबाई में होना व्यक्ति को थोड़ा ईगोइस्टिक भी बनाता है। और अगर हम बाकी की फिंगर्स को देखें तो यहाँ पर इनकी शनि फिंगर की लेंथ भी बिल्कुल आ, काफी अच्छी है, काफी स्ट्रेट बिल्कुल ये फिंगर है जो इंडिकेट करती है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और इनकी जो सूर्य फिंगर है अच्छी लेंथ में है जो यहाँ पर इंडिकेट कर रही है काफी अच्छी क्रिएटिव क्वालिटीज को। तो क्रिएटिविटी काफी अच्छी रहेगी, लीडरशिप क्वालिटीज भी यहाँ पर नजर आ रही हैं। और अगर हम कम्युनिकेशन की बात करें तो इनकी मरकरी फिंगर की लेंथ को देखा जाएगा। मरकरी फिंगर यहाँ पर काफी अच्छी लंबाई में और सूर्य फिंगर का जो फर्स्ट फैलेंज है उसको भी क्रॉस कर रही है, जो यहाँ पर इंडिकेट कर रही है काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को भी। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं फिंगर्स काफी पॉजिटिव है इनके हैंड में, और फिंगर्स के बीच में जो गैप्स नजर आ रहे हैं, जैसे यहाँ पर जो नेचुरल गैप है इनकी इन दोनों फिंगर्स के बीच में, मरकरी और सूर्य फिंगर के बीच में भी यहाँ पर गैप है, और ऐसा ही एक नेचुरल गैप यहाँ पर इनकी गुरु और शनि फिंगर के बीच में भी नजर आ रहा है। इस तरह के गैप्स होने से व्यक्ति इंडिपेंडेंट स्वभाव का होता है और जल्दी किसी के अंडर काम नहीं कर पाता, एडजस्ट करने में थोड़ी सी मुश्किलें आती हैं ऐसे व्यक्ति को, थोड़ी जिद्दी नेचर भी हम इसको कह सकते हैं। ओवरऑल काफी अच्छी फिंगर्स, अच्छी एनर्जी और स्टैमिना को शो करती हुई और अच्छी लेंथ में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, चेक करेंगे इनके सभी माउंट्स को और लाइंस को।
तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो एक बहुत अच्छा आर्च बन रहा है, इसमें कोई भी माउंट मुझे लो सेट होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। काफी बहुत ही अच्छी स्पेस इनके सभी माउंट्स को मिल पा रही है। अब बात करते हैं वन बाई वन सभी माउंट्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गुरु माउंट उभरा हुआ माउंट है यहाँ पर, जो एक स्पिरिचुअल टाइप की इनकी टेंडेंसी रहेगी, स्पिरिचुअल टाइप की इनकी नॉलेज रहेगी। और आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की एक लंबी रेखा, यह रेखा जो लगभग गुरु वल्या जैसी फॉर्मेशन बना रही है, जो इन्हें एक सिंपैथेटिक टाइप की नेचर भी देगी, जिसकी वजह से धर्म कर्म के कामों में भी इनका काफी झुकाव रहेगा। नॉलेज गेन करने के लिए यह रेखा काफी अच्छी मानी जाती है। ऐसे व्यक्ति काफी नॉलेजेबल होते हैं और किसी न किसी धार्मिक संस्था के साथ भी जुड़ सकते हैं। जैसे जैसे एज बढ़ती है व्यक्ति की, धर्म के प्रति जो झुकाव है वो ज्यादा होता जाता है और ऐसा व्यक्ति किसी न किसी सोशल सोशल सर्विस देने वाली किसी संस्था के साथ या किसी एनजीओ के साथ जुड़ सकता है और लोगों की हेल्प करने का काम कर सकता है। ओवरऑल यहाँ पर अगर देखा जाए तो कुछ और भी रेखाएं मौजूद हैं। These are called lines of sympathy. Sympathetic nature तो यह व्यक्ति को देती हैं, लेकिन साथ ही साथ सोर्सेज ऑफ इनकम भी एक से ज्यादा इनके हो सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर अपवर्ड जाने वाली रेखाएं मौजूद हैं। ऐसी रेखाएं व्यक्ति को प्रोग्रेस करवाती हैं, लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस रहती है जिनके भी हैंड में गुरु माउंट के ऊपर इस तरह की रेखाएं हों। और उसके बाद यहाँ पर आपको एक स्क्वायर का चिन्ह नजर आ रहा होगा, कुछ इस तरह का स्क्वायर का चिन्ह प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। इनिशियल लेवल पर मैरिड लाइफ में थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती हैं, फैमिली के साथ कुछ इश्यूज हो सकते हैं, लेकिन इस तरह का स्क्वायर इंडिकेट करता है कि प्रोटेक्शन रहेगी और ऐसा व्यक्ति अपनी फैमिली लाइफ को संभाल पाएगा। आगे आप देख सकते हैं शनि माउंट यहाँ पर दबता हुआ, शनि माउंट का दबना व्यक्ति की लाइफ में हार्डशिप्स लाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर शनि माउंट कंप्लीटली अंदर की तरफ दबता हुआ नजर आ रहा है। इस तरह का शनि माउंट होने की वजह से लाइफ में व्यक्ति को हर चीज मिल तो जाती है, लेकिन डिले के साथ और काफी मेहनत करने के बाद रिजल्ट्स मिल पाते हैं। अगर शनि रेखा को देखा जाए तो यहां से शुरू होती हुई शनि रेखा लगभग 35 के आसपास की एज तक यह रेखा बिल्कुल स्ट्रेट चल रही है, जो एक कंफर्टेबल लाइफ को शो कर रही है। लेकिन उसके बाद अगर देखा जाए तो यह रेखा कुछ वीक पड़ रही है और एक, एक स्ट्रॉन्ग लाइन यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसको हम स्ट्रेस लाइन कहते हैं, वो भी नजर आ रही है। 35 के आसपास की एज में चेंजेस रहेंगे लाइफ में। उसके बाद एक और रेखा शनि रेखा की तरह काम करती हुई यहाँ पर आकर दो से तीन रेखाएँ ऊपर की तरफ बढ़ती हुई। आप देख सकते हैं ये सभी जो चेंजेस हैं 35 की एज के बाद में है। यहाँ से भी एक रेखा निकल रही है जो लगभग 35 की एज को इंडिकेट करती है। तो यहाँ पर संभावना रहेगी काफी मेजर चेंज की और उसके बाद काफी स्ट्रगल भी है, लेकिन काफी अच्छी प्रोग्रेस भी देखने को मिलेगी क्योंकि इनकी जो फेट लाइन है वो यहाँ पर दो से तीन भागों में डिवाइड हो रही है, जो यहाँ पर कंफर्ट लेवल को कम कर रही है। अगर एक सीधी स्ट्रेट फेट लाइन हो तो व्यक्ति बहुत कंफर्टेबल लाइफ में जीता है और आरामदायक जिंदगी रहती है। अगर एक स्ट्रेट लाइन हो तो बहुत ज्यादा स्ट्रगल नहीं होती, लेकिन एक से ज्यादा लाइंस होने की वजह से इनकम भी ज्यादा होती है, लेकिन स्ट्रगल भी उतनी ज्यादा बढ़ जाती है। तो लाइफ में स्ट्रगल काफी रहेगी आफ्टर 35 ऑफ एज। और आगे देख सकते हैं सूर्य माउंट को। सूर्य माउंट यहाँ पर एवरेज है, बहुत ज्यादा उभरा हुआ भी नहीं है और बहुत ज्यादा दबा हुआ भी नहीं है। लेकिन अगर सूर्य रेखा की बात की जाए तो कुछ इस तरह की सूर्य रेखा जो लाइन के ऊपर से ही शुरू होती हुई दिखाई दे रही है, इंडिकेट करती है ओल्ड एज में चलकर काफी अच्छी रिकॉग्निशन को। यहाँ पर बहुत ज्यादा लंबी सूर्य रेखा का ना होना यश मिलने में, नेम एंड फेम मिलने में थोड़ी सी डिले रहती है। अगर लंबी रेखा हो तो व्यक्ति पहले से ही फेमस हो जाता है। तो यहाँ पर जो नेम एंड फेम और रिकॉग्निशन है वो ओल्ड एज में चलकर मिलती हुई दिखाई दे रही है। मरकरी की बात की जाए तो काफी अच्छा मरकरी माउंट यहाँ पर काफी स्पेस मिल रही है। मरकरी माउंट के ऊपर खड़ी रेखाएँ यहाँ पर आप देख सकते हैं, चार से पाँच ऐसी खड़ी रेखाएँ नजर आ रही हैं। इस तरह की रेखाएँ होना जिन्हें हम मेडिकल स्टिग्माटा का नाम देते हैं, व्यक्ति के बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रॉन्ग करती हैं और जिनके भी हाथ पर ऐसी रेखाएँ होती हैं ऐसे व्यक्ति काफी अच्छे काउंसलर हो सकते हैं, सोशल वर्कर हो सकते हैं, क्योंकि ऐसे व्यक्ति दूसरों की हेल्प करना पसंद करते हैं। और सिंपैथेटिक नेचर तो है ही इनकी, क्योंकि गुरु माउंट पर हम आड़ी रेखाएँ देख पा रहे हैं। दूसरों की हेल्प करने की टेंडेंसी रहेगी, जिस वजह से काफी व्यक्ति को बेनिफिट्स भी मिलते हैं। लोगों का भला करने की एक काबिलियत व्यक्ति के भीतर रहती है। हीलिंग पावर्स जिसको हम कहते हैं, जिनके हाथ पर ऐसी रेखाएँ हों, ऐसे व्यक्ति दूसरों को हील करने की कैपेसिटी रखते हैं। तो यहाँ पर मरकरी माउंट अच्छा है, अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स और बिजनेस स्किल्स इन्हें दे सकता है। तो चलिए आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट को। हार्ट की लाइन आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ ऐसी ब्रांचेस के साथ जो एक फ्लर्ट या रोमांटिक टाइप की पर्सनैलिटी को इंडिकेट करती है। उसके बाद आप देख सकते हैं इस तरह की इनकी हार्ट की लाइन थोड़े से कर्व के साथ ऊपर की तरफ मुड़ती हुई, जो एक केयरिंग नेचर को भी शो करती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की लाइन इनकी। उसके साथ साथ एक और ब्रांच जो गर्डल ऑफ वीनस की पार्शियल फॉर्मेशन को भी क्रिएट करती है। इस तरह की ब्रांच का होना व्यक्ति को इमोशनल बनाता है। तो यहाँ पर एक स्ट्रेट टाइप की हार्ट लाइन जो यहाँ पर बहुत ज्यादा इमोशंस को शो नहीं कर रही, लेकिन यह जो ऊपर की ब्रांच है यह इन्हें इमोशनल बना सकती है, मूडी टाइप की नेचर रहने के चांसेस भी रहेंगे।
ओवरऑल कोई भी मेजर प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर नजर नहीं आ रही इनके हैंड में, इनकी हार्ट लाइन में। यहाँ पर एक इस तरह का ट्रायंगल का चिन्ह बना, इस तरह का ट्रायंगल जिसे हम प्रॉपर्टी एक्विजिशन का चिन्ह कहते हैं। इस तरह का ट्रायंगल होने से व्यक्ति अपनी लाइफ में काफी अच्छी प्रॉपर्टी भी बना लेता है। तो चलिए आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को। माइंड की लाइन यहाँ पर काफी स्ट्रेट है और काफी लंबी है, जो इंडिकेट कर रही है शार्प माइंड को। आ, काफी तेज दिमाग रहेगा और यहाँ पर इस तरह की माइंड लाइन होने से प्रैक्टिकलिटी भी रहेगी। हल्का सा झुकाव जो इस लाइन का चंद्र एरिया की तरफ हो रहा है, थोड़ा इन्हें इमेजिनेटिव भी बनाएगा, लेकिन ज्यादा झुकाव नहीं है तो ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। उसके अलावा आप देख सकते हैं कुछ स्ट्रेस लाइंस यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं, जो इनकी माइंड लाइन को भी क्रॉस कर रही हैं। अलग अलग एजेस में यह स्ट्रेसेस नजर आते हैं इनकी लाइफ में। सबसे पहली जो लाइन है ट्वेंटी के आसपास की एज में, उसके बाद ट्वेंटी फाइव, उसके बाद थर्टी फाइव के आसपास की एज में कुछ स्ट्रेस इनको मिल सकता है, जिस वजह से मानसिक तनाव जैसी दिक्कत का भी इन्हें सामना करना पड़ सकता है। आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। लाइफ की लाइन यहाँ पर काफी अच्छी लंबाई में है, आप देख सकते हैं इस तरह की लाइफ की लाइन, एक लंबी लाइफ की लाइन जो 90 के आसपास की एज को शो करती है। और कुछ इस तरह की जो स्ट्रेस लाइंस हैं यह हेल्थ इश्यूज को इंडिकेट करती हैं। लाइफ में माइनर हेल्थ इश्यूज यहाँ पर इनको सहन करने पड़ेंगे, क्योंकि लंबी स्ट्रेस लाइंस हैं जो यहाँ पर दिक्कतें तो जरूर देंगी, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो लाइफ काफी लंबी रहने वाली है। अब बात करते हैं ट्रैवल की और इनके मून माउंट की। मून माउंट के ऊपर बहुत सारी रेखाएं हैं जो यहाँ पर ट्रैवलिंग को इंडिकेट करती हैं, और साथ ही साथ मून माउंट के ऊपर जितनी ज्यादा रेखाएं हों उतनी ज्यादा एंग्जाइटी की दिक्कत भी व्यक्ति को होती है। डिप्रेशन, एंग्जाइटी, तनाव ऐसी चीजों का भी व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। तो आप देख सकते हैं इस तरह की अपवर्ड जाने वाली रेखाएं इन्हें काफी लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग करवा सकती हैं। लॉन्ग और शॉर्ट दोनों तरह की ट्रैवलिंग इनकी लाइफ में रहेगी। और मून एरिया यहाँ पर थोड़ा अफ्लिक्ट हो रहा है, जिस वजह से लाइफ में समय समय पर तनाव जैसी प्रॉब्लम्स का भी इन्हें सामना करना पड़ सकता है। आगे देख सकते हैं शुक्र माउंट। शुक्र माउंट यहाँ पर काफी उभरा हुआ है, जो यहाँ पर कामुकता को बढ़ाता है। ऐसे व्यक्ति की सेक्सुअल डिजायर ज्यादा रहती है जिनका शुक्र माउंट इस तरह से उभरा हुआ हो, और साथ ही साथ इस तरह का शुक्र माउंट व्यक्ति को खर्चीला भी बनाता है, खुले दिल का बनाता है। ऐसा व्यक्ति खर्चा करते वक्त बहुत ज्यादा सोच विचार नहीं करता और काफी ज्यादा स्पेंड थ्रिफ्ट हो सकता है। और ओवरऑल इस तरह का शुक्र माउंट व्यक्ति को भोग विलास की चीजें तो देता ही है। लग्जरी चीजें लाइफ में इन्हें आसानी से मिलती रहेंगी, या यह कह सकते हैं कि लग्जरी चीजों के ऊपर यह काफी ज्यादा खर्चा कर सकते हैं, जिस वजह से धन बचाने में भी थोड़ी दिक्कतें लाइफ में रह सकती हैं।
ओवरऑल अगर Money Triangle की बात की जाए तो Money Triangle की फॉर्मेशन यहाँ पर होती हुई दिखाई दे रही है। आप देख सकते हैं यह जो लाइन है यह रेखा कहलाती है माइंड लाइन, या नीचे से ऊपर की तरफ चलने वाली जो रेखा है यह कहलाती है फेट लाइन। यह एक बारीक लाइन है जो Money Triangle को कंप्लीट कर रही है, लेकिन फिर भी Money Triangle बन रहा है जो इन्हें हेल्प करेगा पैसा इकट्ठा करने में भी। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।